दोस्ते मित्रो सभीको जैशिराम आज हम जानेंगे उम्र पढ़ाने के उपाय सौ वर्स तक जीने का उपाय इसकंद पुरान में दिया है इसकंद पुरान में आता है कि भोजन करते समय पांच अंग धो कर जो भोजन करता है उसकी उम्र सौ साल की होती है उसकी आयू बढ़ती है चा, पांच अंग, दो हाथ, दो पैर और मुझ धो कर भोजन करने बैठें अब सुनेंगे तुलसी महिमा, 25 दिसंबर 2021 को तुलसी पुजन दिवस है तुलसी के निकट जिस मंत्र इस्तोत्र आदी का जब पाट किया जाता है वासा बनन्त गुना फल देने वाला होता है प्रेत, पिसाच, ब्रह्म, राक्ष, भूत, दैत, आदी सब तुलसी के पौधों से धूर भागते हैं ब्रह्म, हत्य, आदी, ताप, तथा, पाप और बुरे, विचार से उत्पन होने वाले रोक तुलसी के सामिप्य एवं सेवन से नश्ट हो जाते हैं तुलसी का पूजन, रोपन वा धारन पाप को जलाता है और स्वर्गेवं मोक्च प्रदायक है श्राद और यग्य आदी कारियों में तुलसी का एक पत्ता भी महान पुन्य देने वाला है जो चोटी में तुलसी स्थापित करके प्राणों का परिकार करता है वह पाप रासी से मुक्त हो जाता है तुलसी का नाम उच्चारन से मनुष्य के पाप नश्ट हो जाते हैं तथा अच्छे पुन्य की प्राप्ती होती है तुलसी ग्रहन करने से मनुष्य पातकों से मुक्त हो जाता है तुलसी पत्ते में टपकता हुआ जल जो अपने सिर पर धारन करता है उसे गंगा निश्णान और दस गौदान का फल मिलता है पद्मपुरान के अनुसा ये सब चीजें पद्मपुरान में लिखा है और तुलसी का मंत्र जानेंगे तुलसी माता पर जल डालते वे इस मंत्र को बोले महाप्रसाद जननी सर्वसोभाग्यवर्दनी आधी व्याधी जरा मुक्ती तुलसी त्वाम नमुस्तुते और इस मंत्र का अर्थ जानेंगे हे भक्ती का प्रसाद देने वाली मा, सौभाग्य बढ़ाने वाली, मन के दुख और सरीर के रोग धूर करने वाली तुलसी माता को हम प्रणाम करते हैं. तो तुलसी मा की बड़ी महिमा है, तुलसी माता सब की माता है, जो की आयू आरोग यसा किर्टी देती है, और जैसे किसी की मृत्यू होती है, तो तुलसी की लकड़ी यदि सुखी लकड़ी उसके लकड़ी के साथ अगनी देने पर सद्गती होती है, जैशियाम.